नमस्कार बाप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है बिहार की निदीश सरकार बिहार की छात्राओं को सिक्ष्षित बनाने के लिए हर संभव प्यास कर रही है जिसके तहथ ही जागरुकता फैलाने के साथ साथ आर्थिक रूप से भी छात्राओं की काफी मदद की जाती रही है जिसके तहथ ही ये सुनिशित किया जाता है कि बिहार की कोई भी छात्रा पैसे के आभाव से सिक्षा से बन्चित ना रहे इसी के तहट अब विहार में छटी कक्षा में पढ़ने वाली से लेकर स्नातक पास करने वाली छादराओं तक के लिए प्रोटसाहन राश्री के रूप में 1223 करूर रुपे मिलने वाले हैं इस राश्री के भुगतान का सिक्षा विभाग ने प्रस्ताव तयार कर लिया है जिस पर मंत्री मंडल की स्विकृती जल्द ली जाएगी फिल्हाल सिक्षा विभाग ने लाभार्थियों की पूरी सूची विभाग ये पोर्टल पर अपलोड करने का निर्देश सभी जिलो को दिया है सिक्षा विभाग की तरफ से साजा की गई जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री बालिका प्रोटसाहन योजना के तहट इंटर पास होने वाली और विभाहित चात्राओं के लिए 400 करोर रुपे प्रस्तावित है इस योजना के तहट बिहार बोर्ट से इंटर पास होने वाली और विभाहित चात्राओं को 25-25 हजार रुपे दिये जाएंगे वही मुख्यमंत्री बाली का सनातक प्रोटसाहन योजना के तहट सनातक पास होने वाली चात्राओं के लिए धाई सौ करोर रुपे प्रस्तावित है इस योजना के तहट रज के विश्विद्यालियों से स्तनातक पास होने वाली चात्राओं को 50-50,000 रुपई मिलने वाले हैं मुख्यमंत्री शुरताबदी बाली का पोशाक योजना के तहट चात्राओं को पोशाक के लिए 200 करोड रुपई दिये जाएंगे इसके तहत ही नौवी से बादहवी कक्षा की चात्राओं को दोदर सिट पोशा के लिए प्रती चात्र डेड़ हजार रुपए का भुकतान होगा वही मुख्यमंत्री बालिका साइकल योजना के तहत नौवी कक्षा में पढ़ने वाली चात्राओं को साइकल के लिए 123 करोड रुपए प्रस्तावित है इसके तहत ही अब 9 वी कक्षा में पटने वाली चात्राओं को साइकल खरीदने के लिए प्रती चात्र तीन हजार रुपए देने का काम होने वाला है मुख्यमंत्री प्रोचसाहन योज़ा के तहत ही 100 करोड की राशी प्रस्तावित है इस योज़ा के तहत बिहार बोट से प्रथम स्ट्रेडी में माक्ट्रिक पास होने वाली 11 वी कक्षा में नाम लिखाने वाली बेटियों को प्रती चात्र तस हजार रुपए देने का काम होगा मुख्यमंत्री बाली का पुशा की योज़ा के लिए 100 करोड रुपए प्रस्तावित है इस योज़ा के तहत 6-8 वी कक्षा में नामांकित बेटियों को 2 सेट पुशा के लिए प्रती चात्र एक हजार रुपए दिये जाएंगे इस प्रकार सानेट्री नापकिन देने के लिए भी 50 करोड रुपए प्रस्तावित है यानि कि बिहार सरकार की विभिन योज़नाओं के तहत 6-8 को राश्वी देने का काम किया जाएगा जिससे 6-8 रूप से भी थोड़ी मदद उन्हें मिल सकेगी साथी साथ चात्राओं को मिलने वाली इन राश्वीयों को देखते वे बिहार में चात्राओं का सिक्षादर भी बढ़ेगा इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद